कि अज़िए दस्तों आज आपके लिए लेकर आएं जिमेट्रिकल इंटेर्प्टेशन आप दा डिफ्रेंशियल इक्वेशन होता क्या है इसी के बारे में टोटल जानकारी प्राप्त करेंगे इस वीडियो में कैसे क्या खासियत है इस अलग से किश्टन हमें अलग से वीडियो बनाना पड़ा उसी में हम क्यों नहीं बताए कि क्योंकि यह अलग में थड़ है हमारा जिमेट्रिकल इंटर्पेटेशन आप डिफ्रेंशियल विक्टर बहुत ही अच्छा टॉपिक है बहुत यह इतना अच्छा टॉपिक है बहुत बड़ी समझ माने वाला है लास्ट तक वीडियो देखेंगे 100% आप समझ जाएंगे इस वीडियो की इस वाले हम जिसे इस वीडियो में हम बताएंगे दो तिन किष्णा बताएंगे इसका हो सकता है हम दो तीन वीडियो बना दें ताकि आपको complete पूरा का पूरा method भी मिल जाएं और साथ ही साथ आप समझ भी जाएं किस प्रकार से यह question लगाए जाते हैं तो मेरा नाम है विवेक मिस्रार आप देख रहे हैं हम सबका प्यारास चैनल विवेक मिस्राइश्डी चैनल चलिए शुरू करते हैं तो यह होता क्या है अधर डिफरेंशियल एक्रेशन ठीक है है इसी की वारे हम बात करेंगे जुमेट्रिकल इंटरप्रेटेशन आप डिफरेंशिल इसको इक्रेशन अपको यह question मिलेगा किस पॉर्म में यह पालिये समझेंगे यह question जो तो आपको मिलेगा geometrical interpretation dx कुछ भी हो सकता पी इक्वड ड़ीवाइड पां kूझवीट ड़ी hoor कूझ फार इसी मिलेगा जब भी आपको ये क्षिच्चन दिखेगा इसी प्रकार से ये दिखेगा तो आप जनारली से किसे ट कहिंध सब्सक्राइब किस प्रकार से करेंगे यह हमें यह जानने की आवश्रक्ता है अगर आप इस प्रकार से जैसे प्रकार करेंगे कुछ देखिए इसमें कई प्रकार के मेथड लगते हैं हम जैसे जैसे कृष्टन कराते जाएंगे आपको मेथड अपने आप क्लियर होता चला जाएगा जैसे इसमें एक मेथड होता तो उसी प्रकार से हम क्या करते हैं सॉल्व करते हैं तो हम जैसे मानेंगे जैसे हमारा जो डिनॉम्नेटर में जो मिलेगा डिनॉम्नेटर में अगर हम कुछ ऐसा मान देख हमारा डिनॉम्नेटर एड करने पे जीरो आ रहा है तो हम उसके निम्रेटर में उसी से मल्टिप्ल minus x and equal to digit upon z x minus y तो इसको अगर हम solve करना हो तो किस प्रकार solve करेंगे हमने बताया था जो denominator होता है उसकी जिए पर मत्लिप्लर्स मारते हैं इसका क्या मानते हैं मत्लिप्लर्स तो मत्लिप्लर्स इसलिए मारते हैं ताकि हम उसका जिसे हम ले ले लेते हैं मत्लिप्लर्स इसका क्या हो सकता है अगर हम इसको आड़ करना चाहते है एक सो आई माइनस एक सब्सक्राइब कर जाएगा और मतलब इसका मत्लिप्लर्स इसका माल लेते हैं यह आपके कॉमन सेंस पर उपर निर्वर करता है कितनी तेज आप सोच सकते हैं और आप कर सकते हैं हर एक चीज़ कोई इंपॉसिबल नहीं है इसलिए आप कॉमन सेंस मतलब उसको ध्यान लगा कि देखिए क्या चीज़ होने पर जीरो हो रहा है कई कंडिशन ऐसी आते हैं जीरो भी नहीं होता उसको दूसरी तरह से हम सॉल्व करेंगे दूसरा मिठड लगाएंगे सब कुछ देखेंगे लेकिन पहले इस किश्चन को जानने के एक दम ध्यान से समझेगा यूजिंग मल्टिप्लेर्स विजिंग मlt प्लेर्स क्या कर लें 1,1,1 जब 1,1,1 कर लिए तब क्या होता है दिखिए यह क्या पॉँन हमने बताया था लग है कि इस एक आपढ़ पी डॉ बाइउ पान क्यू दी जड़ डपान आर यह है हमने क्या बताया था कि यल पी जैसे माल लीजिए प्लस यम Q प्लस यन आर होगे है अब रख सकते हैं यह यले यम यन माल लिजे कुछ भी माल सकते हैं यजन माल लिजे इकवर्ट हमारा 0 आना चाहिए इतना रहां देजेगा तो यले की जगां क्या पूट करेंगे 1 पी की जगां क्या हमारा यक्स वाई माईनस जडे एकस इसका मुटिप्लाइ करा दिए यक्स यम की जगां क्या हमारा अगर यहां पर यक्स वाई जड़ बांते हैं तो यक्स पी और यक्यू और जड़ आ रखते कोई दिक्कत नहीं क्योंकि वैलु क्या हो जाएगी मारी yz minus xy and plus nr की value n की value 1 r की value हो जाएगे मारी zx minus z अब हम यहाँ पर देखेंगे once यह multiply करेंगे same time xy minus zx plus yz minus xy plus zx minus zy देख रहे हैं यह zx है यह zx है plus minus यह भी हमारा क्या हो जिए 0 कटता नहीं घटता रही मैं काट की से लिए दिखाता हूं ताकि आप लोग समझ पाएं यह कटता है zx minus zx हो करकी 0 हो जाता है xy xy 0 हो गया zy zy 0 हो गया आया क्या 0 complete अब देखिए जब यह 0 आ जाता है तो हम multiply जो होते हैं इसके numerator में multiply कर देते हैं क्या करते हैं multiply कर देते हैं लिएंगे hence जैसे अगर माली जे आपका x abc रखने पर 0 आ जाता सपोस्थ that abc रखने पर 0 आ जाता जो 0 हो जाता है adx लिखते हैं plus bdy plus cdz यह लिखते हैं तो multiply समारे हैं तो लिखेंगे l dx plus mdy plus ndz equal to 0 l की value क्या है वन है तो यह हो जाएगा dx plus dy plus dz equal to 0 अगर हम इसका क्या कर लें क्या कर लेंगे integration कर लेंगे integrating on both side दोनों तरफ हम integration कर देंगे तो dx का integration x dy का integration y dz का integration जिरो का integration कोई constant सिगर माल जिए अब कुछ बच्चों दिमाग में आ रहा होगा सर dx का integration x कैसे हो गया भाई क्लास जल्द में आपने पढ़ा था चलो ठी नहीं पढ़ा था फिर भी कोई बास मैं बता हूंग dx का integration x हुआ कैसे देखो अक्चूल में होता यह है कि जो dx हमारा यह से डाइट लिखा गया इसका इंटिगरेशन बता दिए अगर उसका power 0 है जनरली वह वन ही आता है और क्यों आता है अब यह बात था सी किसे power 0 होती है तो वन क्यों आता है नमगा रहे क्या चलो ठीक बता दे रहे देखो जैसे x power 0 ही लेलो इसकी जिगाव वन कैसे आया x power 0 है तो x power 1 into x power minus 1 ले सकते हो multiply में जो हमारी पावर होती हो एड हो जाती इसको नीचे ले जाओ x power minus 1 है तो x power 1 समझे मैं अब देखो dx हो गया अब जो हमारे integration होता है जिसे x power 0 है इसका integration करोगा एक जोड़ता है हमारा वही नीचे भी लिख दिया जाता है यहीं होता है तो x power 1 बचा power 1 बचा मिन्स लखता है यह आ गया इसका equation number first बना लिजिए फटाफट से equation number first बन गया confirm हो गया चलिए अब आगे देखते हैं किस इस प्रकार से solve कर सकते हैं इसको और एक चीज हम अगर देख लें कुछ और रखने भी 0 हो रहा तो हमारी सीटू की value आ जाएगी हमारा दो एक्वेसन चाहिए इसमें जब दो equation number मिल जाते हैं generally हमारा equation solve हो जाए का चलिए देख लेते हैं अब कुछ ऐसा माल्टिप्लर्स रखिए ताकि फिट से अगें 0 हो जाए तो रखेंगे क्या जैसे suppose यहां पर देखिएगा यहां पर वन पान एक्स रख दें एक्स एक्स कैंसल हो जाएगा y-z बचेगा वन पार y रख दें z-x बचेगा वन पान एक्स-y बचेगा अब देखिएगा kण माल्टिप्लर्स कोई अग्में बचेगा लेते हैं जिसे क्या रख लिए वन पान या पान आपका वाई कामा आपकान इसको रख लें तो बलूए यह यहां प्लस यहां थीक तो समझ में आया हम क्या करते हैं पहले तो हम यहीं करते हैं यल P प्लस यम Q प्लस यन A इक्वल टू जी रो हमारा आना चाहिए ना देखिए आता है या नहीं आता है आप करके पहले देखिए तो यल इन्टू यल की वेलू क्या रखे हैं हम यहां पर वन अपानी एक्स पी क्या है हमारा यहां पर इंटू एक्स y-z आप यहां कुछ भी मान सकते हैं लेकिन जैसे आप रूल होता है एक ही चीज मानेंगे तो आपको सेंस्ट्य जो दिमाग होता है वो जल्दी आपका अब जबक लेगा अगर अगर मानते रहेंगे तो उसी में पंच वे रिखिटी हो जाएगी समझ नहीं पाएंगे यह की वेलू क्या वन अपान वाई क्यों कि आ है मारा y इंटू जेड़ माइनस x लेंगे y इंटू जेड़ म जेड़ से x मर गया y से y מर जेड़ से 10 बिचार गया अपट क्य hometown क्या हमारा y माईनेस जेड़ माइनस x मैनस y य य से य कृई जेड़ से जेड़ से जेड़ सब गाई बच्चे क्या जीरो लड़ू आगे हमारा अब जब हमारा यह जीरो बजो आ इसके आगे कैसे noon करेंगे इसी मेद եिक जब यह जीरो जाता है तो minds क्या करते हैं इसमें multiply करके add करते हैं simple साथ तो हिंस क्या हो जाएगा हमारा yandx plus mdy plus yanddz equal to zero yandx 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 upon y dy yand क्या हमारा one upon z and to one upon x dx मतलब one upon x का integration जब इसमार dx लगा ओता हैं इसे डिफ्रेंशी सन्ट ओन पान एक्सदियर समदब वन पार यको इसके का इंटिरेशन वन पान है कि आप लोग नहीं पढ़ते हैं और दिमाग में हमें से रखो हम बहुत तेज हैं पढ़ने में और पढ़ने में मन लगाईए और तेज बनी विद्यार्थी का जो घ्यान होता है उसी वक्त काम होने लगता है जिस दिन उसके अदर अंकार म विझे तो आता है यह चीज़ हुआ हम districts है और अगे हमेशा हर एक समय कुछ न कुछ जाने जिग्यासा रखने की कोशिस जिग्यासा कभी खत्म नहीं चाहिए जिस दन जिग्यासा खन्म हो गई उसी दिन से हमारा रास्ता भी बंदेगा ठीक चले दिखते हैं लाग एस लाग वाई करें सर मैं पढ़ाते पढ़ाते कहां लेकर चल होलह धीजिए लाग यह फ्रस राग वाई प्रस्र लॉग जेट टू अित्यू हमारा अगया जाहिए लॉट बढ़िया धशल्स तौ यहां जाए लाट को इसको और भी स्वालों करना चाहिए यूठ को लॉटकर नाटकर Video painful सब्सक्राइब करें इस preço मパंद लाग या besar भी स्काइब को सो जाता है या् जील फिल्चल को सब्सक्राइब का यहकी जाता है क्या याक सवाइब इकना भाइद थिलेंगे लिए नॉम्बर सेंड फंड़ सेंड यह रीकुएर्ट स्वीचन आप पर इस किस्टन बढ़िया किस्टन था चलो बहुत चैकर सहनता कुछ बच्चे दिमाग में आए सब्सक्राइब सिंपल है बहुत बहुत सिंपल है तुरंत कर देंगे चलो मैं एक केश्चन देखता हूं कुष्चन देता हूं आप तुरंत अल्ल करके तुरंत सॉल्व किजिए तुरा आपके सामने है कुछन सोल फटावट से सवावट किजिए कुछ हनता है डेखो वैसे तो आ सकता है लेकिन इस में थोड़ा सा नया में तड़ाएंगे जिसके तरह से आप कुछिश्चन देख करके जान जाओगे कौण इसमें थाँ से लेगा कौन कौन सा कुष्टन उसमें थाँ से वेरहाल आप पहले इसको सौल किजिए जब एक बाद दिमाग से अपने दिमाग से जादा बढ़ से समझ माता फटा-फट से। फट कीजिए फान से टाइम है वन टू ट्री पॉर फाइब असर पांते कर्म कैसे सौल कर पाईए तो किष्ण लिख निम टाइए अरे भाई वीडियो को पुस्ट कर लो सौल कर लो और क्या दिक्कत है साथ एक खुशकबरी देने वाला हूं आप लोगों को जल्द ही मैं लाइफ क्लास आपको दिखूंगा ला पूरा का पूरा लेकिन हम लाइफ क्लास कौन सा आएगे आपको लेकर आएंगे चाहे आपका फॉस्ट सेकेंड या थर्ड अर्गेनिक इनार्गेनिक फिस्कल कोई भी आपका अब्जेट्ट कुशन हो आप पर सकते हैं जल्द ही मैं लाइफ क्लास दिखने वाला हूं आप कुष्टन करते रहते हैं मैं करते रहते और मैं बहुत होंगा जद यदि आप सांट करते रहे कर लिए चलिए तो लाइफ प्लास अच्छा रहे नहीं लाइक की सेगा और कमेंट बॉक्स में जरूरल बताइए लाइफ करेंगा आप लोग को वो तो जब आएका तम पताज क्या है कि पहला वाला मिथड तो आपने देख लिया दूसरा अज़ए जब हम पहला थेन के तीनों अब देखेंगे धिए एक सब्सक्राइब जों ने दालें कि कौन सा घृण डोї अऌ़ें हमारा हो ét एंसर आजाए यह यह लेंगे नहीं होगा यह destructive यह वाई जैड धिवाई हो जाएगा वाई जे डिवाई आड अड़ वाई स्कौर डिवाई बहुत लम्ब जाएगा अब इसमें इसमें देख लो Simple सा इसको इसको अगर दो किशन ले ले हम दोनों का डिवाइडोज़ से हमारा पहले तो यह इल्क्रेस्टन हो जाएगी क्या हो जाएगा होने के बार हमारा एंसर आ झाएगा हम एक बारा कुछ से यूजिं्ंक कर लेंगे यूजिंग जो भी हम एक याहां पर हम रखेंगर यहां पर vajat हम तो रखके देखेंगे देख लेंगे जो होगा हुई तो हम कर डेंगे पहले आप जो हमारा स्थ होता रहे जिस बीगा आल समझेगा जैसेों को लेकर के कमारे इंटिकररशन लफाल असनि से हम इंटिकरेशन कर देंगे चलिए छावले लेते हैं दी वाइप भाई ठैट ईकवा इसका मुटिप्राइद है इसका मुटिप्राइद है इसका मुटिप्राइद क्रास मॉल्टिप्रिकेशन यह क्या होगा ydy minus zdy equal to ydz plus z digit ydy d मतलब y कांटिग्रेशन करना य कांटिग्रेशन y1 रहा था पार 1 एक जुड़ता है पान 1 plus 1 means y square by 2 minus z तो हमारा क्या होगा y के respect में करना है वन इंटुड़ लिखेंगे यह देखें जट डी वाई है हमारा जट हमारा बाहर हो जाएगा तो 1 into dy लिखेंगे तो क्या बचेगा y तो होगा इसका तो z y हो जाएगा confirm इक्वल टू ydz y तो हमारा बहर हो जाएगा क्यों क्योंकि जट का function है तो yz का function है नहीं इसलिए यह उमारा एक constraint का का अब आप लोग इंटीग्रेशन क्या होता है तो अगर आप लोग इंटीग्रेशन नहीं पड़ेंगे तो आप क्मारी बात कहना मानेंगे आप क्लास 12 का इंटीग्रेशन और डिफ्रेंसियेशन पड़ लीजिए अधर वाज आपको परसानी होगी करके पूरा का पूरा डिफ्रेंसियेशन और वेक्तर हमारा चलने ही वाला है अब देखेंगे होने क्या वाला है इसको इदार ले आएग कोई कॉक्टएं टर्म सीवर यह हुआ यगा वाई स्कोईर फाइर फॉर यह स्कॉर बाई टू मायश टू जड़ उडवाई एकक वाटव सीवर किस्टिन मिला हमारा किसंट मिल गया ना हमारा यह हमारा एंसर हो गया या फिर आप तू कामन का डूलर ले लेंगे तो क्या व तो जनरली आप सीवन को क्या लिखते हो को दिखके आप दूसरा हमारा चाहिए एक तो हमारा एक्योशन मिल जा आप दूसरा किस प्रकार से आपका आ सकता है यह चीज आपको देखना पड़े को शुदेगे समझीएगा पहले अगर हम यहां पर रखे वन यहीं दिमाथ लगाना होता है वन रखे तो वह जे करेंगे तो यहीं बचाएगा हमारा जटब इसकोई टू य जट और वाइस को तो इसमें और इसमें क्या करें समझीएगा एड़ करना है तो वाई प्लस जड़ और प्लस वाई माइनस जड़ यही एड़ करना है देखो यह तो जड़ जड़ कर जाएगा बचा टू आई तो क्या इससे इससे कुछ होगा नहीं होने वाला कुछ मी अब क्या कीजिये दिमाक रगाओ अगर इसमें हम य से मंटिप्लाई कर दें और इसमें जड़ मल्टिप्लाई कर दें यह क्या जाएगा वाई स्कौायर को डिट तक रहाजाँ थी स्वार कें स्वार्ग स्वाइब अप्लस माइनस में यह माइनस प्लस कट गया थो जोड़ क्र orden आप देखो जब इसको रखते हैं आप देखो जब इसको रखते हैं नहीं है तो क्या करते हैं पहले स्कोर के दिखा दा तो पढ़े गावा हमने तो आपको दिखा दिया लेकिक भी लिखिए आप 1 से माईने करेंगे z square minus 2 y z minus y square plus y से multiply करेंगे y plus z में plus z से multiply करेंगे y minus z में तके 0 आया कि नहीं आया यह z square minus 2 y z minus y square plus हमने इसको करके रिखा लेगे फिर रिका दे रहे हैं चलो चीप जड़ी स्कॉयर जड़ी स्कॉयर खत्म है यह कहीं बार में कारते हैं कहां बारी बार कारते हैं यह देखाँ y-z square z square मर गया y square y square से घिया तू-yz तू-yz उत्ते गया अट चाले चले गए चले चले गए आप जब 0 बच जाता है आप क्या करेंगे जब मारण जड़ीरो बच जाता है तो हम वही multiplex उठा के लिए जाकर यहां पर रखके add कर लेते हैं किन्पल्स हमारा हो जाता है हम क्या करते हैं अब यल दी एक्स प्लस यम दी वाइड प्लस येन डी जेट इक्वर्टु जियो यल यम यह न माननो यल की वैलू वन दी एक्स की वैलू क्या यहां पर यक्स डी एक्स है ध्यान दीजिएगा आपको कुछ भी हो सकता है जो भी कफश्च जण Judge अब बचा ये की विलू यह यहां न फे यह से डी वाई डीवाई तो मारा डी बाई है मरी टो है इसे ह्मारा टी यह भाई अब यहाफ इन्टीग्रेशन कर दो इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन हो अभी नहीं हुआ अब करना पड़ेज एकस दूख का इंटीग्रेशन Y square by 2 Z मतलब R integration होता है यह Z square by 2 equal to QC2 है अब देखो तो हमारा क्या करेंगे यह सी में लेंगे याल सी हम लेने के बाद उधहर जल्सी अम लो, खमा दो, dC2 ले लो, 2 ले लो, दे देंगे देखो, y square, y square, z square, नीचे मारा, 2 बचा था न, 2 को हाम ने दे दिया, dC2 ले लो, काम आएगा, खालो, मुटे हो जाओ, देखो, मिले लो, अडंने 2C2, प्राबद मंख से देने toothpaste हो बबाigt मow bी नहीं लेता, आगे आप देखो 2C2 आया है आप एक सीटुली को कोई दिकत तो है थोड़ी एक आंस्ट्रेक्टर में ही मारे देखो रिक्वार्ड सुल्यूशन बजगे इक्वेशन नुबर फास्ट बना लो इक्वेशन नुबर सेकर्ड बना लो विखेंगे लिग लीजिए इक्वेशन न इसे एक दूसरा क्लास अब तरीकी सा लॉहता है अभी कभी कभी इसको मांग मेंश कर देंगे किक्षचन को एंसर लाना तो पड़े काझ में मिलते हैं अगले वीडियो का इंतिजार कीजिए बढ़ियां से इंतिजार करना जल्द ही आएगा चलो